हे गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कुछ Motherboards के बारे में जो इंटेल के 12 जनरेशन एंड 13 जनरेशन दोनों के अंदर ही कॉम्पेटेबल हो। बात करेंगे प्रोसेसर के अकॉर्डिंग इंटेल का i3, i5, i7, i9 तक आता है, तो उस हिसाब से आपको कौन सा motherboard लेना चाहिए जो अपने हिसाब से वैल्यू फॉर मनी भी हो। प्रॉब्लम यहाँ पे ही आता है, इंटेल का i3 के लिए मुझे कौन सा motherboard लेना चाहिए या फिर मुझे i9 लेना है तो मुझे कौन सा motherboard लेना चाहिए जो बजट के अंदर भी अच्छा हो, बेस्ट वैल्यू फॉर मनी रहे। एंड एएमडी फैन वालों मायूस मत होना, मैं एएमडी के ऊपर भी एक ऐसा वीडियो लेके आऊंगा, सो टेंशन नॉट। आपको बस चैनल को सब्सक्राइब करना है, यहाँ पे आपको लाल बटन दिख रहा है उसको क्लिक करके ग्रे कर दो तो बाकी सब अपडेट आपको मिलता रहेगा। बेल आइकन को ऑन करना मत भूलना। जिन भाइयों ने ये पहले से ही कर रखा है उनके लिए भी छोटा सा काम है, जो लाइक एम दिख रहा है इसको कंप्लीट करने में मदद करो, लाइक बटन को दबा दो। और इनकेस अगर आप मुझसे पर्सनली बात करना चाहते हो तो मेरा इंस्टाग्राम का आईडी यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ, वहां पे बात होगा, आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हो, फॉलो वगैरह कर लेना। Now let's start.
Video में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को बताना चाहूंगा, अगर आप विंडोज एंड माइक्रोसॉफ्ट Office का 100% ओरिजिनल एंड जेन्युइन की बाई करना चाहते हो तो कहीं से ही बाई करने से पहले एक बार हम लोग का स्पॉन्सर की वेबसाइट को जरूर से विजिट करें। यहाँ पे आपको विंडोज का रिटेल के सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ निन्यानवे रुपए में मिल जाता है एंड Office बारह सौ निन्यानवे रुपए में। वहीं पे ही अगर आप हमारा Coupon Code का इस्तेमाल करते हो तो आपको इंस्टेंट पचास रुपए का डिस्काउंट भी मिल जाता है। यूपीआई पेमेंट के थ्रू आप हंड्रेड परसेंट सिक्योरली ऑर्डर को प्लेस कर सकते हो। वीडियो का डिस्क्रिप्शन एंड टॉप पिन करने में इनकी वेबसाइट के लिंक मिल जाएगा, जाके एक बार चेकआउट जरूर से करना।
ओके, सबसे पहले यहाँ पे i3 processor से स्टार्ट करते हैं। जिन लोगों को यहाँ पे बजट के अंदर एक पीसी बिल्ड करना है लाइक थर्टी थाउजेंड के अंदर, उन लोगों के लिए बेस्ट ऑप्शन रहता है एच सिक्स टेन का entry level motherboard. I three twelve one hundred या फिर ट्वेल्व वन हंड्रेड एफ जैसा प्रोसेसर के लिए आप यहाँ पे दो motherboard को ले सकते हो जो एच सिक्स टेन चिपसेट के साथ आता है। Number one Gigabyte H six ten M S two H, number two Asus Prime H six ten M E D four. इन दोनों में से आप कोई भी एक motherboard को चूज कर सकते हो, लेकिन आपको बता दूं जिनको यहाँ पे डिस्प्ले आउटपुट ज्यादा चाहिए, लाइक चार डिस्प्ले आउटपुट चाहिए, वो यहाँ पे ना गीगाबाइट के साथ जाना। जिनका तीन डिस्प्ले आउटपुट पे भी काम चल जाएगा वो यहाँ पे आसूस का motherboard भी ले सकते हो। पर्सनली इन दोनों मदरबोर्डों में से मैं आसूस के अंदर जाना ज्यादा प्रेफर करूंगा, क्योंकि आसूस का जो बायोस का इंटरफेस है वो मुझे ज्यादा बेटर लगता है कंपेयर टू गीगाबाइट। प्राइसिंग यहाँ पे दोनों motherboard का काइंड ऑफ सेम है, सात हजार से साढ़े सात हजार के अंदर आपको ये दोनों motherboard ही अवेलेबल देखने को मिल जाएगा। जिन लोगों का बजट बहुत ज्यादा टाइट है, इंटेल का i3 के साथ बिल्ड करना चाहते हो ट्वेल्व जनरेशन या फिर थर्टीन जनरेशन, तो आप इन दोनों में से कोई एक motherboard को चूज कर सकते हो। ट्वेल्व जनरेशन एंड थर्टीन जनरेशन दोनों का जो सॉकेट है एकदम सेम है, एल जी ए सेवनटीन हंड्रेड। बस मे भी आपको बायोस को अपडेट करना पड़ेगा थर्टीन जनरेशन के लिए, अगर बायोस पहले से अपडेटेड ना आता हो। नेक्स्ट i5। अब i5 के अंदर दोनों चीजें आपको ध्यान रखना पड़ेगा। i5 के अंदर दोनों चीज है, एक आता है जिसको आप ओवरक्लॉक नहीं कर सकते लाइक ट्वेल्व फोर हंड्रेड एंड ट्वेल्व फोर हंड्रेड एफ, और एक आता है के वेरिएंट जिसको आप ओवरक्लॉक कर सकते हो। सबसे पहले नॉन के वेरिएंट की बात कर लेते हैं। देखो मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा, इट्स ऑलवेज बेटर अगर आप एंट्री लेवल एच सिक्सटीन जैसा motherboard को स्किप करो, चाहे आप यहाँ पे इंटेल का i3 ही क्यों ना यूज करो, क्योंकि यहाँ पे आप लेटेस्ट चिपसेट बी सेवन सिक्सटी का motherboard ले सकते हो, Gigabyte B seven sixty M D two H. अब ये कहने का नहीं है कि एच सिक्सटीन motherboard से बी सेवन सिक्सटी का motherboard वे वे बेटर है। बहुत सारे एडिशनल चीज फीचर आपको एक्स्ट्रा मिलेगा इस motherboard के अंदर कंपेयर टू एच सिक्सटीन। आप यहाँ पे जनरेशन फोर के एनवीएमई ड्राइव को लगा सकते हो। And the best part is इसका प्राइसिंग साढ़े नौ हजार रुपए के अंदर मार्केट के अंदर अवेलेबल है, दो रैम स्लॉट के साथ आता है। एच सिक्सटीन के अंदर भी आपको दो रैम स्लॉट ही मिलता है, so why not. I know यहाँ पे एंट्री लेवल है बट एच सिक्सटीन से तो बहुत अच्छा है। सिर्फ दो हजार रुपए एक्स्ट्रा देके आप यहाँ पे बेटर चिपसेट वाला motherboard ले सकते हो, जिसके अंदर इंटेल का i3 चलाओ i5 चलाओ, कोई दिक्कत नहीं है। नाउ यहाँ पे अगर आपको एंट्री लेवल से थोड़ा सा हटके थोड़ा सा बेटर motherboard लेना है लेकिन बेस्ट प्राइसिंग पे, तो यहाँ पे आपके पास तीन ऑप्शन है, ASRock B six sixty Pro R S, Gigabyte B six sixty D S three H and final Gigabyte B seven sixty D S three H. ये जो तीन motherboard है बजट के हिसाब से काफी वैल्यू फॉर मनी है। Heat sink and VRM section के अंदर मुझे थोड़ा सा बेटर लगा एसरॉक का motherboard, क्योंकि वीआरएम के अंदर यहाँ पे फुल कवर्ड हीट सिंक देखने को मिलता है इसी motherboard के अंदर। एथेस्टिक में भी थोड़ा सा आपको देखने को बेटर लगता है क्योंकि आरजीबी का टचअप है motherboard पे। मीनवाइल यहाँ पे अगर थोड़ा सा आप हजार रुपए एक्स्ट्रा देते हो तो आप यहाँ पे बेटर चिपसेट भी ले सकते हो, जो यहाँ पे आपको गीगाबाइट का बी सेवन सिक्सटी के अंदर देखने को मिलता है। तीनों motherboard ही बहुत ज्यादा सिमिलर बजट के अंदर आता है, ग्यारह से साढ़े ग्यारह के अंदर आपको बी सिक्स सिक्सटी का motherboard मिल जाएगा। वहीं पे अगर हजार रुपए एक्स्ट्रा देते हो तो आपको बी सेवन सिक्सटी का motherboard भी देखने को मिल जाता है। एंड जिन लोगों को काइंड ऑफ इसी सिमिलर बजट के अंदर वाईफाई एनेबल motherboard चाहिए तो इसी का ही वाईफाई वेरिएंट भी आता है। डेढ़ हजार रुपए एक्स्ट्रा दोगे तो इसी का ही वाईफाई वेरिएंट आपको मिल जाएगा, लाइक गीगाबाइट का B six sixty D S three H A X and Gigabyte का B seven sixty D S three H A X. Now यहाँ पे नॉन के वेरिएंट के ऊपर आता है, जिन लोगों को यहाँ पे थोड़ा सा ओवरक्लॉकिंग भी करना है अपने i5 सीरीज का प्रोसेसर के अंदर, लाइक ट्वेल्व सिक्स हंड्रेड के, ट्वेल्व सिक्स हंड्रेड के ए, यहाँ पे भी आपके पास दो ऑप्शन अवेलेबल है एंड i5 i7 तक भी आप लगा सकते हो motherboard के अंदर, कोई इश्यूज नहीं है। Number one Gigabyte Z six ninety U D V two, number two Gigabyte Z seven ninety D. ये दो motherboard मार्केट पे उन्नीस से बीस हजार के अंदर आपको आराम से देखने को मिल जाएगा। बट बेस्ट पार्ट यहाँ पे ये है कि जेड सेवन नाइनटी का लेटेस्ट चिपसेट भी आपको इतने अच्छे प्राइसिंग पे मिल रहा है। ये motherboard ना कैपेबल है i9 तक प्रोसेसर को लगाने के लिए, लेकिन i9 के लिए एक और motherboard है जो मैं आपको थोड़ी देर बाद ही बताऊंगा। मीनवाइल अगर इस दोनों motherboard के बारे में बात करूं तो i5 या फिर i7 का के वेरिएंट प्रोसेसर के लिए बहुत ही अच्छा motherboard है। दोनों में से ना Z सेवन नाइनटी motherboard यहाँ पे थोड़ा सा बेटर आपको चीज ऑफर करता है एंड प्राइसिंग भी यहाँ पे आपको सिर्फ हजार रुपए ज्यादा मिलता है। जेड सेवन नाइनटी motherboard के अंदर आपको ना वी रैम सेक्शन एंड हीटसिंक पूरा बेटर मिलता है कंपेयर टू Z690। इन दोनों में से आप कोई भी motherboard ले सकते हो। पर्सनली मैं यहाँ पे Z790D motherboard को चूज करता हूँ क्योंकि वहां पे सिर्फ हजार रुपए ज्यादा देके आपको बेटर काफी ज्यादा चीज मिल रहा है। और अगर आपको इसी motherboard का वाईफाई वेरिएंट चाहिए तो वो भी अवेलेबल है, डेढ़ से दो हजार रुपए एक्स्ट्रा आपको कॉस्ट करेगा, लेकिन वाईफाई एंड ब्लूटूथ दोनों फीचर ही आपको उसके अंदर मिल जाता है। नाउ फाइनली यहाँ पे आप कैसे भी करके i9 प्रोसेसर के अंदर जा रहे हो और बजट अभी थोड़ा सा कम हो गया है, motherboard यहाँ पे थोड़ा सा बजट सेगमेंट के अंदर भी जाना है, लेकिन फीचर में भी कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है एंड वैल्यू फॉर मनी भी होना चाहिए। इस कंडीशन में आप यहाँ पे गीगाबाइट की तरफ से Z690 Aorus Elite AX motherboard को कंसीडर कर सकते हो। Best value for money motherboard है क्योंकि motherboard का लुक्स अगर आप देखो टोटली यहाँ पे हीटसिंक से कवर है, इंक्लूडिंग लोअर पोर्शन। आपका एनवीएमई यहाँ पे motherboard का हीटसिंक के नीचे रहेगा। पूरा motherboard अगर आप देखो ज्यादातर एरिया यहाँ पे हीटसिंक से कवर्ड है। हाई एंड प्रोसेसर i9 जैसा प्रोसेसर को यहाँ पे बहुत आसानी से ये motherboard हैंडल कर पाएगा। एंड इस motherboard का प्राइसिंग भी इतने ज्यादा नहीं है, मार्केट के अंदर 25 से छब्बीस हजार के अंदर ये motherboard ना अवेलेबल आपको मिल जाएगा। वाईफाई का सपोर्ट मिलता है motherboard के अंदर। i9 जैसा प्रोसेसर के लिए अगर बजट सेगमेंट के अंदर best value for money motherboard ढूंढ रहे हैं तो इससे अच्छा motherboard आपको नहीं मिलेगा। एंड इसी के साथ जो सारे motherboard था i3 से i9 तक अपने हिसाब से best value for money motherboards मैंने आपको बता दिया। Now it's all your call, आपको यहाँ पे डिसाइड करना है कि आपको कौन सा motherboard चाहिए डिपेंडिंग ऑन योर प्रोसेसर, कौन सा प्रोसेसर आप ले रहे हो, i5, i3, i9। मैंने सारे कैटेगरी को यहाँ पे अलग अलग करके बता दिया कि i3 के अंदर कौन सा लेना चाहिए, i5 के अंदर कौन सा लेना चाहिए, i9 के अंदर कौन सा लेना चाहिए। बाकी आप नीचे कमेंट करके बताओ आपका नजर में अगर कोई motherboard है जो आपको बेस्ट वैल्यू फॉर मनी लगता है तो उसका नाम क्या है, मॉडल नंबर नीचे आप मेंशन कर सकते हो। मैं सबका रिप्लाई पढ़ता हूँ, सबका रिप्लाई भी करता हूँ। सो आज के ये वीडियो यहाँ पे ही रहने देते हैं, मिलेंगे एक और नए वीडियो के अंदर। तब तक keep smiling and always be happy.